एक जनवरी दो हज़ार बाईस को महाराष्ट्र विधान परिषद की सात सीटें रिक्त हो जाएंगी। इनमें नागपुर में स्थानीय स्वराज्य संस्था की एक सीट शामिल है। कलेक्टर विमला आर ने सभी राजनीतिक दलों की बैठक बुलाकर आचार संहिता का पालन सख्ती से करने को कहा। उन्होंने कहा कि चुनाव में जिले में सत्ता और सरकारी तंत्र का दुरुपयोग नहीं होगा। साथ ही किसी भी मंत्री स्तरीय बैठक में सरकारी अधिकारी शामिल नहीं होंगे और किसी भी मंत्री को जिले में बैठक करने की अनुमति नहीं होगी। जिलाधिकारी ने कहा कि जिला निर्वाचन अधिकारी की अनुमति के बिना स्थानीय निकायों की अत्यावश्यक बैठकें भी नहीं की जा सकती। इस दौरान किसी भी तरह की राजनीतिक घोषणा, सरकारी कार्यक्रमों की घोषणा नहीं की जा सकेगी। सांसद विधायक निधि से कोई नया काम नहीं हो सकेगा। इस संबंध में होने वाले खर्च पर जिला माध्यम प्रमाणन एवं निगरानी समिति का नियंत्रण होगा। सोशल मीडिया पर अनाधिकृत प्रचार, बल्क एस एम एस जैसी सेवाओं की अनुमति नहीं होगी। जिन जिलों में विधान परिषद चुनाव की घोषणा की गई है उनमें मुंबई, कोल्हापुर, धुले, नंदुरबार, अकोला, बुल्ढाना, वाशिम, नागपुर, सोलापुर और अहमदनगर शामिल है। चुनाव की घोषणा के तुरंत बाद जिले में आचार संहिता लागू हो गई। इसीलिए उन्होंने बैठक में अपील की कि मतदाताओं को प्रभावित करने वाले किसी भी प्रलोभन से बचे। अन्य चुनावों की तरह इस चुनाव में भी आचार संहिता होगी। उन्होंने सभी राजनीतिक दलों से यह सुनिश्चित करने को कहा कि कहीं भी आचार संहिता का उल्लंघन न हो।
आचार संहिता जो हमेशा की तरह जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा निर्देशित किए गए हैं और निर्देश दिए गए हैं हमें, उसका पालन इस निवडणूक में भी, इलेक्शन में भी होगा। और उसके हिसाब से हमारे पास इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के गाइडलाइंस आए हैं। मुख्य निवडणूक अधिकारी जो है महाराष्ट्र राज्य के, उन्होंने भी हमें डायरेक्टिव्स दिए हैं। जो साधारण तौर पे कुछ नए पॉलिसीज़ हैं या कुछ नए प्रोग्राम्स अनाउंस नहीं कर सकते हैं, रेस्ट हाउस का यूज़ है, व्हीकल का यूज़ है, या कुछ अगर हमें सोशल मीडिया का यूज़ करना है, प्रेस में इंफॉर्मेशन देनी है, प्रोग्राम्स आयोजित करने हैं, व्हीकल्स किस तरह से इस्तेमाल किया जाए, वो यूजुअल रूटीन जो होते हैं उसी का ही इस बार भी हम वही फॉलो करेंगे। और इलेक्शन प्रक्रिया जो है ये सोलह नवंबर को नोटिफिकेशन हो जाएगा। लास्ट डे ऑफ नॉमिनेशन जो ट्वेंटी थर्ड नवंबर है, इसकी जो स्क्रूटनी की डेट है वो ट्वेंटी फोर्थ है, विड्रॉल ट्वेंटी सिक्स नवंबर को है और इलेक्शन का डेट जो है टेंथ दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को है। इलेक्शन का टाइम सुबह आठ बजे से चार बजे तक रहेगा और जो members of elected bodies, local bodies है, ये सारे इसके इलेक्टर्स रहते हैं। साधारणतः कुछ छः सौ तेरह के करीब हमें इन्फॉर्मेशन आई थी। अभी वोटर्स लिस्ट हम फाइनल कर रहे हैं। ज़िला परिषद से, महानगर पालिका से और नगर परिषदों से हमने अब उनके फिगर्स मांगे हैं। ये जल्दी हम फाइनलाइज कर देंगे और उसके हिसाब से सारी वोटिंग प्रक्रिया और इलेक्शन प्रोसेस की जाएगी।